Namaskar sathiyon, मैं rajendra mandloi फिर से आपका हमारे चैनल पर स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से हम कक्षा नवीं से लगाकर बारहवीं तक की इंग्लिश को कवर कर रहे हैं। और आज का जो हमारा video है, ये video है class 12th की जो आपकी textbook है इंग्लिश की, इसका जो आपका lesson number 9 है I am Joe's brain, ठीक है, इसकी हम exercise कर रहे हैं। अभी तक मैं आपको जानकारी दे दूं कि हमने class 12th की textbook के 11 चैप्टर कंप्लीट कर दिए हैं। कितने चैप्टर कंप्लीट कर दिए हैं? 11। और exercise में हम lesson number 9 पर अभी हम हैं। तो आज के video में हम lesson number 9 I am Joe's brain की exercise करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो आपने यदि हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में class 12th textbook की प्लेलिस्ट आपको मिलेगी, वहाँ पर जाकर आप सारे वीडियोस को देख सकते हैं, जिसमें चैप्टर नंबर 1 से लगाकर 11 तक आपको हिंदी एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे से हमने सम-, समझाने का प्रयास किया है। आपका रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा रहा है, उसके लिए धन्यवाद। साथ ही exercise के वीडियोस भी आपको मिलेंगे। यदि आप class 12th की वर्कबुक को पढ़ना चाहते हैं तो उसकी भी आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, जहां पर class 12th English की वर्कबुक के वीडियोज़ हैं विद क्वेश्चन आंसर, और ग्रामेटिकल पोर्शन की भी प्लेलिस्ट है जिसमें ग्रामर कक्षा नवीं से लगाकर बारहवीं तक की जो ग्रामर आपके एग्ज़ाम्स में आती है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, वह भी वहाँ पर आपको मिलेगी, तो आप जाकर देख सकते हैं। साथ में नोट मेकिंग एवं समरी की प्लेलिस्ट भी है, जिसमें नोट मेकिंग एवं समरी कैसे करना है ये भी आपको देखने को मिलेगा। तो आप हमारे इन वीडियोस को, हमारे इस चैनल को आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, आपके क्लासमेट्स जो भी हैं आपके कॉन्टैक्ट में, उनके पास हमारे इस वीडियोस को शेयर करना ना भूलें, ठीक है दोस्तों। चलिए आज के video की शुरुआत करते हैं। Lesson number 9 की exercise कर रहे हैं हम, I am Joe's brain, मैं जो का मस्तिष्क हूँ। तो देखते हैं वर्ड पावर के ठीक नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं। वर्ड पावर का अर्थ होता है शब्द शक्ति। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन समझना अनिवार्य है। कई बार क्या होता है कि आंसर हमें पता होता है, लेकिन यदि क्वेश्चन हमें समझ में नहीं आता है तो हम आंसर भी नहीं कर पाते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, क्वेश्चन आप अच्छे से समझें और फिर आंसर दें। देखते हैं, in this lesson you have come across a prefix hemi means half. जो लेसन हमने पढ़ा I am Joe's brain, इसमें प्रीफिक्स, प्रीफिक्स का अर्थ होता है उपसर्ग। क्या अर्थ होता है? उपसर्ग, मतलब वाक्य के शुरुआत में लगने वाला शब्द, उसको उपसर्ग बोलते हैं और अंग्रेजी में इसको बोलते हैं प्रीफिक्स। तो इस लेसन में हमने एक प्रीफिक्स पढ़ा जिस जो को क्या है, हेमी, और इसका अर्थ होता है हाफ। हाफ का अर्थ होता है आधा, ठीक है।
Can you match the following roots and prefixes with their meanings. तो यहाँ पर कुछ प्रीफिक्स मीन्स रूट वर्ड दिए गए हैं, ये रूट वर्ड हैं और इनको प्रीफिक्स के रूप में, मतलब रूट वर्ड्स और प्रीफिक्स दिए गए हैं, तो इनको इनके अर्थों के साथ आपको मैच करना है। जैसे एक तरफ जो कॉलम बना हुआ है इसमें ये वर्ड्स दिए गए हैं और यहाँ पर इनके अर्थ दिए गए हैं कि कौन से प्रीफिक्स का कौन सा अर्थ है। जैसे हेमी का अर्थ यहाँ पर हाफ है, ऐसे ही इनका क्या अर्थ है वो इधर दिए गए हैं, तो आपको इनको मैच करना है। Consult a dictionary in necessary, यदि आपको ज़रूरत हो तो आप डिक्शनरी का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम कोशिश करते हैं। साथ में एक जानकारी ज़रूर मैं आपको दूंगा कि यदि आपको किसी प्रकार का कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे, कोई डाउट आपके दिमाग में रहे तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, या फिर कोई स्पेशल टॉपिक यदि आपको पढ़ना है तो भी आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा ये भी कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं। देखते हैं, एम बी पहला है तो इसका अर्थ होता है बोथ, मतलब दोनों। ठीक है, नेक्स्ट है एंथ्रोपो, इसका अर्थ होता है मैन, मतलब आदमी। अगला है ऑटो, इसका अर्थ होता है सेल्फ, तीसरे नंबर वाला। डर्म, डर्म का अर्थ होता है स्किन। ठीक है, पांचवा है कॉस्मो, इसका अर्थ होता है यूनिवर्स। एथनो, इसका अर्थ होता है नेशन, मतलब राष्ट्र। इक्वाई, इसका अर्थ होता है इक्वल, मतलब बराबर। और डेक्स्ट्रो, इसका अर्थ होता है राइट। ठीक है दोस्तों, तो ये कुछ प्रीफिक्स या रूट वर्ड्स थे जिनके मीनिंग हमें पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें, पेज नंबर 79 पर। <clears throat> देखिए, ये जो लेसन नंबर 9 था, मतलब है आपका अभी था नहीं, तो ये जो है हमारा जो बॉडी सिस्टम है, मीन्स स्पेशली ब्रेन के ऊपर ही था। तो हमारा जो बॉडी सिस्टम है इसमें कौन-कौन से, अ, जैसे डॉक्टर्स हैं या कौन-कौन से रोग हैं, क्या-क्या वीकनेसेस हो सकती हैं या उनका ट्रीटमेंट किस प्रकार से हो सकता है, मतलब इस प्रकार के ही क्वेश्चंस इसमें आएंगे। तो ये क्वेश्चन नंबर बी भी आपका इसी से रिलेटेड है। तो देखते हैं क्या है। Write the name of specialist you might visit are to be referred to.
यहाँ पर कुछ विशेषज्ञों के नाम दिए गए हैं जिनके पास या तो आपको जाना पड़ सकता है या फिर आपको भेजा जा सकता है, आपको रिफ़र किया जा सकता है। कंसल्ट ए डिक्शनरी, मतलब डिक्शनरी का प्रयोग करके आप इसको देख सकते हैं। तो देखते हैं, एक तरफ तो डेफिनेशन दी गई है, जो भी आपको डिजीज़ है या आपको कोई बीमारी है उसकी डेफिनेशन दी गई है, और दूसरी तरफ उसके जो स्पेशलिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, उनको क्या कहते हैं अंग्रेजी में, ये दिया गया है। तो हम इनको देखते हैं। जैसे पहला है for a suspected brain disorder, मानसिक रूप से कोई विकार यदि आपको है तो उसका स्पेशलिस्ट कौन होता है, न्यूरोलॉजिस्ट होता है। अगला है if you have a skin disease, यदि आपको स्किन की कोई बीमारी है, चर्म रोग है, तो उसको बोलते हैं डर्माटोलॉजिस्ट। स्पेलिंग है डी तो ऑलरेडी दिया गया है, तो D E R M A T O L O G I S T, ठीक है। अगला है if you have a heart problem, यदि आपको हृदय दिल से संबंधित कोई समस्या है, हार्ट प्रॉब्लम है, तो फिर आप कौन से स्पेशलिस्ट को दिखाएंगे, तो उसको बोलते हैं cardiologist, C A R D I O L O G I S T, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है if you have, माफ़ कीजिएगा, if you are tense, fearful and insecure, यदि आप चिंतित हैं, आपको किसी बात का डर है और अपने आप को इनसिक्योर फील कर रहे हैं, तो आप किसको दिखाएंगे, आप दिखाएंगे साइकाइट्रिस्ट को, ठीक है। किसको दिखाएंगे, साइकाइट्रिस्ट। अब साइकाइट्रिस्ट क्या होता है, जो आपके मानसिक विकारों को, आपके ऐसे विचारों को जो आपका, आपके दिमाग में, आपके थॉट्स पर घर कर रहे हैं, वो थॉट्स आप पर हावी हो रहे हैं, तो साइकाइट्रिस्ट क्या होता है, वह आपके इन जो नेगेटिव थॉट्स या नर्वसनेस क्रिएट करने वाले जो थॉट्स हैं उनको वो डाइवर्ट कर देता है, उसको साइकाइट्रिस्ट बोलते हैं, ठीक है। एक उदाहरण मैं आपको ज़रूर देना चाहूँगा, मेरे ख्याल से आपने अक्षय कुमार की भूल भुलैया मूवी ज़रूर देखी होगी। भूल भुलैया मूवी मेरे ख्याल से आपने सभी ने देखी होगी। तो उसमें जो अक्षय कुमार का जो रो, रोल रहता है, जो उसका कैरेक्टर रहता है, वो एक साइकाइट्रिस्ट का रहता है, ठीक है। तो वो जिस प्रकार से अपना ट्रीटमेंट करता है मरीज पर, है ना, विद्या बालन जो उससे रोग से ग्रस्त रहती है वो, तो वो साइकाइट्रिस्ट कहते हैं उसको, ठीक है। चलिए फिलहाल पाँचवें नंबर पर चलते हैं। You are pregnant, pregnant मतलब गर्भवती महिला है ना। तो ये यदि आप, यदि कोई पेशेंट मान लो प्रेग्नेंट है तो वो किसको दिखाएंगे, तो उसको देखने वाला जो डॉक्टर रहता है उसको बोलते हैं ऑब्स्टेट्रिशियन। स्पेलिंग बता रहा हूँ, <coughs> Sorry, O B S T E T R I C I A N, ठीक है। अगला है question number six, for some disorder of female reproductive organs, है ना। यदि कोई महिला है और उसको गुप्त रोग है या कुछ समस्या है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में, तो फिर वो किसको दिखाएगी? उसके लिए जो डॉक्टर रहेगा उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे gynaecologist, G Y N A E C O L O G I S T. आप अपने हिसाब से भी इनको कंफर्म कर लेना डिक्शनरी वगैरह, क्योंकि क्वेश्चन ही यही है कि डिक्शनरी को कंसल्ट करके आपको देखना है। यदि मेरे द्वारा स्पेलिंग में या प्रोनाउंसिएशन में, क्योंकि टिपिकल प्रोनाउंसिएशन है इनके ना, थोड़े से टिपिकल टाइप हैं, तो आपको यदि ऐसा लगे तो आप खुद भी कमेंट्स कर सकते हैं और खुद भी आप इनको कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलें। For a check up of two month old child, month old child, माफ़ कीजिएगा, दो महीने की उम्र वाले बच्चे को देखने वाला डॉक्टर, स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो रहता है उसको बोलते हैं पीडियाट्रिक या पीडियाट्रिशियन। ठीक है, अगला है आठवां, for a faulty vision. Faulty vision मतलब आँखों से आपको देखने में प्रॉब्लम आ रही है या आपकी आँखों में कोई प्रॉब्लम है, तो जिस डॉक्टर को आप दिखाएंगे, जिस विशेषज्ञ को आप दिखाएंगे, तो उस विशेषज्ञ को कहेंगे ऑप ऑप्था ऑप्थल्मोलॉजिस्ट। क्या कहेंगे? ऑप्थल्मोलॉजिस्ट, नेत्र रोग विशेषज्ञ। नवा है for a fracture in your leg. यदि आपको आपके पैर में कोई फ्रैक्चर है, है ना, तो आप हड्डी रोग विशेषज्ञ को दिखाएंगे या हड्डी विशेषज्ञ को दिखाएंगे, अस्थि रोग विशेषज्ञ कहते हैं उसको हालांकि, तो उसको कहेंगे ऑर्थोपेडियाट्रिशियन। क्या कहेंगे? ऑर्थोपेडाट्रिशियन। स्पेलिंग आप एक बार ज़रूर कंफर्म कर लेना, इसमें थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है। बाकी किसी भी प्रकार का आपको कोई डाउट या कोई क्यूरी रहे तो आप निश्चिंत रहें और मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, हम निश्चित ही उस पर डिस्कस करेंगे। इसके आगे आपके और भी क्वेश्चंस हैं जो कॉम्प्रिहेंशन रीडिंग के ऊपर बेस्ड हैं। कॉम्प्रिहेंशन रीडिंग के ऊपर मतलब हमने जो लेसन पढ़ा है उसके ऊपर जो क्वेश्चंस हैं वो हम आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। साथ ही कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर बाकी के वीडियोस हमें कहाँ से मिलेंगे, कोई पीडीएफ के लिए कर रहा है तो पीडीएफ का मैं जल्द ही कोशिश करूँगा कि आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर पाऊँ। और पिछले वीडियोस को देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को आप subscribe करें और subscribe करने के बाद पिछले वीडियोस को देखें और अच्छे से तैयारी करें। साथ ही आपके क्लासमेट्स, आपके फ्रेंड्स के पास इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you very much for watching. अपना ध्यान रखें, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखें और अच्छे से तैयारी करें। धन्यवाद। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।